हेलो जय स्टूडेंट, मैं बोला था ना कि JEE Main का एग्जाम पोस्टपोन होंगे और मैं ये भी बात बताया था आज आप लोग को कि आज आप लोग का एडमिट कार्ड नहीं आएंगे। और एक बात और मैं बताया था कि आप लोग का आज दोपहर में अपडेट आ जाएंगे कि JEE Main का जो एग्जाम है ये पोस्टपोन्ड हो चुके हैं। और फाइनली ये अपडेट आ भी चुका है, मैं आप लोग के साथ शेयर भी करने वाला हूँ। और मैं जो बोला था ये हंड्रेड परसेंट मेरा बात सही हुआ। और एक मैं आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, जितने भी स्टूडेंट जेई का आ रहे होंगे प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई वीडियो देखने का जरूरत नहीं है। मैं इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं कि आप लोग का एग्जाम कितने दिन के लिए postponed हुए हैं और ये आप लोग का एडमिट कार्ड कब आएंगे, मैं पूरा डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये वीडियो अगर आप लोग अच्छे से देख लेंगे बिना स्किप किए हुए तो आपको कोई वीडियो देखने का जरूरत नहीं है। पहले तो मैं बता दूं आप लोग को जो मैटर चल रहे हैं और ये मैटर के कारण postponed किए गए हैं और कितने दिन के लिए postponed किए गए हैं, फाइनली ये खुशखबरी मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ। एक छोटा सा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जितने भी जेई का स्टूडेंट है, चैनल पर अगर पहली बार आ रहे होंगे ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि ये चैनल आप लोग को सबसे पहले ऑथेंटिक और सबसे पहले बात जो भी नोटिफिकेशन आती है एनटीए के द्वारा मैं सबसे पहले बताने की कोशिश करता हूँ। तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ, अभी आप लोग को फिलहाल पता है, आप लोग को ये बात पता नहीं हुआ कि चार सौ इक्यानवे ट्रेन को बंद कर दिया गया पूरी तरीके से, भारत बंद है। दूसरी बात, आप लोग का जो एग्ज़ाम था ये 20 तारीख को होने वाला था, JEE Main का एग्ज़ाम 20 तारीख से स्टार्ट होने वाला था, पर ये एक्सटेंड करके मतलब कि जो इसका डेट आया तेईस तारीख से इसका डेट आया। तो अगर 20 तारीख से एग्ज़ाम होते JEE Main का, तो आप लोग को पता है कि आज 20 तारीख को क्या है, भारत बंद है। तो भारत बंद में तो आज आपका ऐसे भी एग्ज़ाम नहीं होता। अगर आज रहता, आज अगर आज आप लोग का डेट रहता तो आप लोग तो ऐसा ही मान लेते कि भाई एग्ज़ाम तो postponed होंगे ही होंगे। पर आप लोग का एग्ज़ाम कितने तारीख को है, तेईस तारीख को। अभी भी स्टूडेंट के मन में ये डाउट था कि एग्ज़ाम postponed होंगे या नहीं होंगे, ये दो डाउट चल रहे थे कि तेईस को हो सकते हैं। आप लोग को मैं बता दूं, अभी मैं झारखंड आया हूँ, रांची। मैं अभी फ़िलहाल बिहार में था दो दिन पहले, अभी मैं झारखंड आया हूँ। झारखंड रांची किस लिए आया हूँ, क्योंकि नेट का कनेक्शन बिहार में पंद्रह जिला में कट कर दिया गया है। बिहार का आप लोग को सिस्टम पता होगा कि बिहार में क्या हो रहा है। बिहार में ट्रेन फूके गए हैं, बस फूके गए हैं, ट्रक फूके गए हैं, डीएम का जो गाड़ी है ये उलट दिया गया है। तो इस तरह का प्रोटेस्ट चल रहा है और भारत बंद भी है। तो ये उग्र प्रोटेस्ट जो चल रहा है ये रुकने वाला भी नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। और आप लोग को पता है कि अग्निपथ का ये प्रोटेस्ट चल रहा है। दूसरी बात मैं आप लोग को बार बार वीडियो बताऊँ कि आसाम में बाढ़ आया है, ये भी मैटर है। तो इस तरह का मैटर है। और मैं झारखंड क्यों आया, मैं इसीलिए आया क्योंकि बिहार में नेट का कनेक्शन ही नहीं था, तो मेरे को झारखंड आना पड़ा। आप बताएं, JEE Main का जो एग्जाम होगा ये ऑनलाइन एग्जाम होते हैं। अगर ऑनलाइन एग्जाम होंगे तो नेट का कनेक्शन ही नहीं रहेगा। मानते हैं कि अगर नेट का कनेक्शन, मैं मान रहा हूँ एक बात, ये एग्जाम postponed हुआ क्यों हुआ इसके पीछे का मैं रीज़न बता रहा हूँ। और यह मानता हूँ कि नेट का कनेक्शन हो भी जाते हैं किसी तरह। आप लोग बताएं, इस प्रोटेस्ट में तेईस तारीख से एग्जाम है, एडमिट कार्ड भी नहीं आया, एडमिट कार्ड आए, एडमिट कार्ड भी नहीं आया। इसी को लेकर मैं बता रहा हूँ, एनटीए के द्वारा जो रिप्लाई आने आ, जो आया है मैं आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। आज का मैं सबसे बड़ा खुशखबरी बता दूं, आज आप लोग का चार बजे, चार से पाँच बजे के करीब में एनटीए के द्वारा अपडेट आने वाला है JEE Main एग्जाम पोस्टपोनमेंट को लेकर। और जैसे ही अपडेट आता है मैं सबसे पहले आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कराने का कोशिश करूंगा और मैं लाइव आकर आप लोग को बताने की कोशिश करूंगा। तो जितने भी स्टूडेंट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके जुड़े रहना। जैसे ही एनटीए का रिप्लाई आता है, जैसे ही एनटीए का अपडेट आता है, मैं सबसे पहले आप लोग को प्रोवाइड करा सकूँ। तो चैनल को हर एक बच्चा सब्सक्राइब करके जुड़े रहना।